भैया सरलीकरण का बहुत ही वायरल सवाल है और लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं इसके अंदर में। कुछ भी उल्टे सीधे ट्रिक लगा के लगा लेते हैं आंसर और वहां कट जाते हैं उनके तीन नंबर। ऐसा नहीं करना है। ऐसे सवालों में जिनके ऊपर में कुछ डिजिट के ऊपर में बार होगा और कुछ के ऊपर में नहीं होगा तो हल करने का क्या है, मात्र दो नियम। नियम नंबर एक, आप ये काउंट करिए कि कितने संख्याओं के ऊपर में बार है और नियम नंबर दो, कितने के ऊपर में बार नहीं है। तो पहली बात, कितने के ऊपर में बार नहीं है, चार, तो वो ऑप्शन हमारा उत्तर होगा जिसमें दशमलव के बाद में चार संख्याओं के ऊपर में बार ना हो। जैसे यहां पर चार के ऊपर में बार यहां तो नहीं होगा क्योंकि पांच संख्या के ऊपर में बार है, तो यहां चार के ऊपर में बार नहीं है तो ये हो सकता है। ये नियम नंबर एक के कारण। और नियम नंबर दो क्या बोलता है, वो ये बोलता है जितने के ऊपर में बार है उनका एलसीएम ले लो। जैसे एक तीन और एक, एक तीन और एक एलसीएम कितना होता है, तीन, यानी यहां पर तीन अंकों के ऊपर में बार होगा और यहां तीन अंकों के ऊपर में बार है, तो ऑप्शन नंबर बी आंसर है। यानी सही ऑप्शन कौन सा होगा जहां पर आपको दोनों नियम फॉलो करेंगे। तो जल्दी से मुझे इस सवाल का आंसर दे दीजिए फटाफट मेरे भाई कमेंट बॉक्स में।